So guys welcome back to the channel. Excavation के ऊपर आज एक डिटेल्ड वीडियो लेकर आया हूँ आपको कि कैसे एग्जीक्यूट करना है, उसके बाद जो क्वांटिटीज़ कैसे निकालना है, जो इरेगुलर शेप के एक्सकवेशन होते हैं, जैसे यहाँ पे यूजीटी का एक्सकवेशन चल रहा है, ठीक है, तो अभी यहाँ पे है, थोड़ा सा पार्ट अंदर गया हुआ है, फिर लेफ़्ट साइड में गया हुआ है, देखिए उधर भी जहाँ पर पोकलेन खड़ा है। तो इरेगुलर शेप का क्वांटिटी कैसे निकालना है और एग्जीक्यूशन का पूरा प्रोसेस डिस्कस करूँगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरीके की वीडियोस आपको प्रैक्टिकल वीडियोस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, हाई राइज building से रिलेटेड चैनल पर मिलती रहेगी। प्लेलिस्ट बनी हुई है Mivan shuttering PROCEDURE पूरी फुल कोर्स फ्री में बनाया हुआ है, वो चेक कर सकते हैं, जाके देख सकते हैं, आप सीख सकते हैं Mivan shuttering. Interview question Mivan shuttering का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वो जाके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो देख वॉच कर सकते हैं। ओके, सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आपको एक्सकवेशन स्टार्ट करना है, ठीक है, एक्सकवेशन स्टार्ट कभी कर सकते हैं जब आपके पास प्लान होगा एक्सकवेशन का, ठीक है, क्योंकि मेजरमेंट का प्लान नहीं रहेगा आपके पास। जैसे अभी यहाँ पे ही इतने मेजरमेंट पे एक्सकवेशन स्टार्ट करना है, आपको कैसे पता चलेगा जब आपके पास प्लान आएगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ है प्लान रहना चाहिए, लेवल वाला प्लान रहना चाहिए कि उसका सब कुछ रहे, हाइट रहे, पूरा डायमेंशन रहे कि इसका विड्थ क्या है, हाइट क्या है, लेंथ क्या है, ये प्लान में होना चाहिए। प्लस जो हाई राइज building में लेवल होता है, जैसे ये लेवल यहाँ पे एक डाउन है, एक बिल्डिंग में दिखा दूँ आपको, तो इसका लेवल, बॉटम लेवल, पीसीसी का लेवल, एक्सकवेशन टॉप, वो कहाँ जाएगा। लेवल आपको नहीं समझता है लेवल के बारे में मैं क्या बात कर रहा हूँ, तो एक वीडियो यहाँ पर चैनल पे अवेलेबल, आप उस पर देख सकते हैं, लेवल के बारे में डिस्कस किया हूँ पूरा मैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ plan with levels with all dimension आपके पास रहना चाहिए, ठीक है। फिर according to that plan surveyor marking करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक लाइन डोरी आपके सामने देखो बंधी हुई है, सलिया है, उस पर एक लाइन डोरी बंधी हुई है, देखिए यहाँ तक ये कॉलम पे, ये क्या है, ये लेवल है, ठीक है। एक जैसे इसका पीसी प्लिंथ का टॉप वो बिल्डिंग का दे दिया, उसी से रेफरेंस लेके हम प्लस माइनस करते रहते हैं, ठीक है। जैसे प्लिंथ लेवल से आपको थ्री मीटर जाना है, ठीक है, वो प्लिंथ लेवल का लेवल घुमा के ट्रांसफ़र करके यहाँ लाना है, या तो ऑटो लेवल यूज़ कर सकते हैं या तो ट्यूब लेवल भी यूज़ कर सकते हैं, उससे हमको घुमा के लेकर आना है। उसके बाद इसका एक्सकवेशन स्टार्ट करना है। कैसे, चूना का मार्किंग करना है, पूरा चूने से आपको लाइन से मार्किंग कर देना है, मेजरमेंट उसका कि यहाँ ये लाइन मार के देना है, ये लाइन मार के देना है। और जब भी आप एक्सकवेशन का लाइन मारेंगे तो एटलीस्ट वन मीटर आपको एक्स्ट्रा मारना है। जैसे यहाँ पे लाइन आ रही थी, ठीक है, मेजरमेंट परफेक्ट मेजरमेंट यहाँ आ रही थी, तो उससे एक मीटर और ज़्यादा मारना है ताकि एग्जीक्यूशन में आपको प्रॉब्लम ना आए। क्योंकि कैसा है, जो कटिंग होती है, जैसे यहाँ पे आप कटिंग देखेंगे तो थोड़ा सा बाहर निकली हुई है, बट नीचे जाएंगे तो वो देखिए स्लोप हो गया है, जैसे ये बाहर निकला हुआ है। तो नीचे का जो पूरा फुटिंग का है, जो भी साइज़ होगा बिल्डिंग का, फुटिंग का, वो आपको प्रॉपर नहीं मिलेगा। तो इसीलिए हमेशा वन मीटर से एक से डेढ़ मीटर आपको मेज़रमेंट से ज़्यादा देना है, आपको जो चूना मार के देना है वो थोड़ा सा ज़्यादा देना है, ठीक है। तो ये एक तीन चीज़ हो गई, एक प्लान, लेवल ट्रांसफ़र और जो मेज़रमेंट देना है वो एक मीटर बढ़ा के देना है ताकि पूरा आपका स्ट्रक्चर प्रॉपरली बैठे। ऐसा ना हो कि एक बार पोकलेन आया और पूरा बराबर से कटिंग नहीं किया, जब एग्जीक्यूशन स्टार्ट किए तो पता चला कि अभी अभी और छिलके चाहिए और एक्सकेवेशन करके चाहिए, तो पोकलेन हो सकता है जा चुका रहे साइड से, वापस लाना मुश्किल होता है, तो ये थोड़ा सा गलत हो जाएगा। तो इस पर बहुत ध्यान देना है कि जब भी आपको मार्किंग देना है थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्किंग देना है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद चौथी चीज़ जो है वो है कि हार्ड कहाँ पे लग रहा है, ठीक है। ये तो एग्जीक्यूशन का पूरा प्रोसीजर हो गया, कैसे एग्जीक्यूशन आप करेंगे। पहला प्लान, दूसरा आपका मेजरमेंट जो प्लान रहेगा उससे आपको छापना है फुटिंग, जो भी एक्सकवेशन आपको करना है, लेवल ट्रांसफ़र और चेकिंग करना है, ऐसा लाइन डोरी बांध के टेप लगा के चेक करना है लेवल पहुंचा कि नहीं पहुंचा, ठीक है। अभी आते हैं कैलकुलेशन पार्ट पे, इसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो देखिए गाइस, दो चीज़ होती है। ऊपर से जब आप एक्सकवेशन करते हुए जाएंगे तो आप सॉफ्ट सॉइल में डील करेंगे, जो आपका पोकले पोकलेन रहेगा वो सॉफ्ट सॉइल बकेट से निकालेगा, ठीक है। जैसे अभी बकेट लगा हुआ है, तो ये जो देखेंगे आप यहाँ पे एक लाइन दिख रही है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसके ऊपर जो सॉइल है वो सॉफ्ट सॉइल है, ठीक है। तो इसका कैलकुलेशन करना है, जो वो लेवल रहेगा, जैसे ये लेवल जो है, ठीक है, तो ये लेवल से चेक करना है कि सॉफ्ट कितना है। जैसे यहाँ पे कंसिडर कर लीजिए दो मीटर सॉफ्ट है, ठीक है। तो जो इसका एरिया होगा, ये पूरे एक्सकवेशन का जो एरिया होगा, तो वो एरिया इनटू हाइट करेंगे, जो दो मीटर इसका हाइट मिल रहा है, तो आपको सॉफ्ट सॉइल का सॉफ्ट सॉइल का यहाँ पे मिल जाएगा। मैं एक कैलकुलेशन पार्ट इसमें ऐड करूँगा आगे ताकि प्रॉपर आपको समझे। उसके बाद नीचे जो हार्ड है, एक मीटर अगर पकड़ लें आप, तीन मीटर का डेप्थ है, तो एक मीटर का अलग से एरिया इनटू हाइट ऑफ जो हार्ड रॉक का हाइट है, ठीक है। तो ये एक कैलकुलेशन पार्ट होगा इसमें आगे वीडियो के अंदर। तो इसी तरीके से सॉफ्ट सॉइल का अलग रेट रहता है, इसलिए उसका अलग कैलकुलेशन होता है, हार्ड रॉक का अलग रहता है रेट, इसलिए अलग कैलकुलेशन होता है। तो इरेगुलर शेप का, जैसे यहाँ से सीधा गए यूजीटी, यहाँ पे टन ली है, वहाँ पर टन ली है, तो यूजीटी या कोई भी एक्सकवेशन पार्ट आपका अगर इरेगुलर शेप का है तो उसमें आपको रेक्टेंगुलर, ट्रायंगुलर शेप में इसको डिवाइड करना है प्रॉपरली, उसका एरिया निकालना है, उसके बाद उसके हाइट से मल्टीप्लाई कर देना। तो वो कैलकुलेशन पार्ट आगे मैं प्रॉपरली ऐड कर रहा हूँ, आप उसको प्रॉपरली देखिए और समझिए कि calculation, area calculation, quantity M cube में इसका रेट आता है तो कितना आता है, कैसे होता है, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसीजर मैंने समझा दिया एग्जीक्यूशन पर्पज़ के हिसाब से, कैलकुलेशन पर्पज़ के हिसाब से, आगे वीडियो में आप देख लेंगे, ठीक है। ये तो अपना एक्सकवेशन पे वीडियो कैलकुलेशन पार्ट देखते हैं।
सो गाइस आ गए अपने कैलकुलेशन पार्ट पे। तो जो पॉइंट्स ध्यान देना है कैलकुलेशन में, जो आपका अंडरग्राउंड टैंक है या कोई भी एक्सकवेशन है, यहाँ पर मैं अंडरग्राउंड टैंक का एक इरेगुलर शेप का एक्सकवेशन था इसलिए मैंने ये एग्जांपल लिया है। तो आपका जो प्लान के हिसाब से दिया हुआ है, आपको पीएल करके ऑटोकैड से नहीं लेना है, ऑन साइट मेजरमेंट लेना है कि ऑन साइट मेजरमेंट क्या आ रहा है आफ्टर द एक्सकवेशन। उसके बाद जो शेप्स रहेंगे उसके अंदर डिवाइड करना है। जैसे एक ये, ये पार्ट रेक्टेंगुलर शेप में डिवाइड हो गया तो मैंने रेक्टेंगुलर बना दिया एरिया निकालने के लिए। ये रेक्टेंगुलर और स्क्वायर शेप में हो रहा था उसको मैंने कन्वर्ट कर दिया। यहाँ पे एक ट्रायंगुलर शेप में हो रहा था तो इसको एरिया निकाल के मैंने ट्रायंगुलर शेप में कर दिया, रेक्टेंगुलर शेप में कर दिया, क्योंकि इसका भी एरिया का फॉर्मूला पता है, इसका भी पता है आपको, इसका भी पता है, इसका भी पता है, ठीक है। तो इसी तरीके से शेप्स में डिवाइड करना है और एरिया निकाल के एरिया को प्लस करना है, ठीक है। तो दो चीज़ होती है, एक सॉफ्ट सॉइल, एक हार्ड सॉइल, ठीक है। हार्ड रॉक होता है यहाँ पे, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ये चीज़ तो डिवाइड कर दिया हमने कि ये रेक्टेंगुलर बनेगा या ट्रायंगुलर बनेगा, जो भी हिसाब से आपका जो, अ, शेप का बने तो वो हिसाब से आपको बनाना है। उसके बाद डिवाइड कर देना एरिया नंबर 1 2 3 4, ठीक है। अभी इसका सेक्शन अगर हम लोग देखेंगे क्या चीज़ होती है, यहाँ पे एक मैंने सेक्शन काटा हुआ है, सेक्शन एक्स एक्स, तो इसी चीज़ को मैंने यहाँ से ड्रॉ किया, ये पहली वॉल, ठीक है, second wall, third wall, second wall, third wall. तो यहाँ पे 2 मीटर जब आप जाएंगे एक्सकवेशन करने के लिए तो यहाँ पे जो रहेगा ये पूरा सॉफ्ट सॉइल रहेगा, तो इसका मेजरमेंट अलग होता है और इसका रेट भी अलग होता है, तो इसीलिए दो, दोनों को अलग-अलग लेते हैं। एक डायमंड कटर भी होता है जो बहुत हार्ड रहता है, बहुत हार्ड, जहाँ ब्लैक पत्थर लग जाता है, ब्लैक रॉक लग जाता है, वहाँ पे एक डायमंड कटर नाम की मशीन आती है, वो यूज़ करना, उसका रेट अलग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 2 मीटर तक आपका सॉफ्ट सॉइल है और 1 मीटर तक यहाँ पे हार्ड रॉक है, जो मैंने अभी प्रैक्टिकल वीडियो में दिखाया था, ठीक है। तो एरिया नंबर 1 क्या है आपका, रेक्टेंगुलर शेप में है, एल इंटू बी किया 20 मीटर बाय 5 मीटर, तो 20 इंटू पाँच hundred square metre. Area number 2 करेंगे तो ten into ten side square या एल इंटू बी तो ten into ten hundred square metre, ठीक है। एरिया नंबर 3 किया तो आपका आ जाएगा half L into B into H, ठीक है, base into height, half base into height, ठीक है, एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो यहाँ पे आएगा 10 स्क्वायर मीटर ये ट्रायंगल का, थर्ड आ गया। चौथा जो अपना आएगा वो फो-, फोर्थ वन रेक्टेंगुलर का एल इंटू बी, तो आ जाएगा सिक्स इंटू फाइव, तो 6 मीटर और 5 मीटर। इसी तरीके से आपको एरिया कैलकुलेट करके सारे एरियाज को प्लस करना है। प्लस करने के बाद आपको आ जाएगा 240 स्क्वायर मीटर, ठीक है। बट अपना जो रेट है वो एम क्यूब में है, तो वॉल्यूम कैसे मिलेगा आपको, हाइट, एरिया इंटू हाइट, जो भी आपका सॉफ्ट सॉइल का हाइट रहेगा उसको area into 2 metre soft soil है तो 240 into 2 volume of soft soil मिल जाएगा 480 क्यूमेक, ठीक है। तो ये सॉफ्ट सॉइल का हो गया। उसके बाद वॉल्यूम ऑफ हार्ड रॉक क्या हो जाएगा, 240 एरिया, ये पूरा एरिया जो है वो हमने कैलकुलेट किया, वो आएगा टू, आया 240 स्क्वायर मीटर। तो 1 मीटर आपका हार्ड है, ये देखिए 1 मीटर आपका हार्ड है, तो 240 इंटू 1 मीटर क्या हो जाएगा वॉल्यूम ऑफ हार्ड रॉक, तो ये हो गया आपका 240 इंटू टू फोर्टी इंटू वन तो क्या हो जाएगा टू फोर्टी क्यूमेक, ठीक है। उसके बाद इसी का रेट में अगर आपको इसको बिलिंग करना है तो चेक करना है कितना पैसा बन रहा है इसका, तो four eighty into two fifty soft soil का जो चलते रह चलता है two fifty two sixty पर एम क्यूब, तो four eighty into two fifty assume किया यहाँ पे, तो एक लाख बीस हज़ार रुपया सॉफ्ट सॉइल का। उसके बाद टू फोर्टी स्क्वायर क्यूबिक क्यूमेक आपका हार्ड रॉक है, तो वहाँ पे two forty into four fifty से लेके फाइव हंड्रेड जो भी आपके एरिया में रेट रहेगा उससे इंटू कर देना है, तो आपका एक, एक लाख आठ हज़ार बन जाएगा। दोनों को टोटल किया आप तो आपको मिल जाएगा दो लाख अट्ठाईस हज़ार का बिल इस इतने से एक्सकावेशन करने का बाय पोकलैन मशीन। और ठीक है, तो ये था आपका क्वांटिटी कैलकुलेशन। इसी तरीके की प्रैक्टिकल वीडियोस आपको चैनल में मिलती रहेगी। सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रैक्टिकल वीडियोस से नॉलेज लेती जाइए। Thank you for watching the videos.